Welcome friends, Audacity का लेटेस्ट वर्जन आ गया है, जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, लेटेस्ट वर्जन 3.2.0। लगभग यूज करने का तरीका वही है, बस थोड़ी बहुत interface इसकी चेंज हो गई है हल्की सी, इसलिए ये वीडियो बनाया गया है ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो आपको डाउनलोड करना होगा सबसे पहले Audacity. Audacity हमने डाउनलोड कर लिया है, सिंपल है, जैसा आप अपने लैपटॉप पे इंस्टॉल करते हैं, अपने डेस्कटॉप पे इंस्टॉल करते हैं, वही तरीका है, सेम प्रोसेस है। अब इसमें चेंज क्या हुआ है वो सब समझने के लिए एक बार हम Audacity पे जाते हैं। तो Audacity जैसा आप देख सकते हैं, what's new in Audacity 3.2.0, इसका एक वीडियो भी यहाँ पे बनाया हुआ है, बाद में रेफर कर सकते हैं, उसको एक बार हम ओके करते हैं। अब शुरुआत से यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आ रहा है ऑडियो सेटअप, जो ऑप्शन पहले यहाँ लेफ्ट पे आता था वो यहाँ पे दिख रहा है आपको। तो जब आप शुरू करते हैं तो होस्ट आ रहा है यहाँ पे, उसके बाद प्लेबैक डिवाइस मतलब स्पीकर्स वगैरह, फिर रिकॉर्डिंग डिवाइस मतलब माइक्रोफोन आप कौन सा यूज कर रहे हैं रिकॉर्ड करने के लिए, तो वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग चैनल मोनो में करना है, स्टीरियो में करना है, ये सारी चीज़ें पुराने वीडियोस में बताई गई थी, लेकिन बस जो यहाँ पे चेंज हुआ ये आपको बताया जा रहा है। तो ये आपको क्लियर है ऑडियो सेटअप। अब एक काम करते हैं, हम छोटा सा एक रिकॉर्डिंग करके देखते हैं, तो बाकी की चीज़ें मैं आपको उसके बाद ही बता पाऊंगा। तो एक बार इस पे रिकॉर्ड, रिकॉर्ड बटन are या तो प्रेस कर सकते हैं या फिर आप इस पे सीधा क्लिक कर सकते हैं। इस पे क्लिक करते हैं एक बार। Welcome friends, इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Audacity का नया वर्जन, नया वर्जन 3.2.0। रिकॉर्ड कर लिया, एक बार हम इसको यहाँ पे स्टॉप कर लेते हैं। रिकॉर्डिंग हो चुकी है। तो सबसे पहले हम एक बार इसको सुन के देखते हैं। Welcome friends, इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Audacity का नया वर्जन। सबसे पहले आप सुन सकते हैं यहाँ पे नॉइज है, तो सबसे पहले हम नॉइज को सिलेक्ट करते हैं। इसको सिलेक्ट किया, इफेक्ट। अब यहाँ पे पहले नॉइस रिडक्शन का डायरेक्ट ऑप्शन आता था, अब यहाँ पे आ रहा है नॉइज रिमूवल। तो नॉइज रिमूवल में गए, नॉइस रिडक्शन और गेट नॉइज प्रोफाइल, ये इतना ही सिलेक्टेड है पहले से, गेट नॉइज प्रोफाइल कर लिया। फिर उसको दोबारा पूरा सिलेक्ट किया, दोबारा गए यहाँ पे और फिर नॉइस रिडक्शन और इसको फिर ओके कर दिया, तो नॉइज हट गई। एक बार दोबारा सुन के, वेलकम फ्रेंड्स, हल्की सी नॉइज अभी भी है, तो इसको दोबारा गेट नॉइज प्रोफाइल। फिर अभी हम पहले पुरानी सेटिंग से ही चलते हैं। इसमें एक और ऑप्शन आ गया नॉइज गेट, लेकिन सबसे पहले क्योंकि अभी नई चीज़ आई है इसमें, तो अभी हम पुराना जो हम पहले जैसे एडिट करते थे ऑडियोज को, तो ये सब हो गया। अब हम इस पे इफेक्ट्स डालते हैं, तो इस पे इफेक्ट पे गए। अब नॉर्मलाइज का पहले डायरेक्ट नीचे ऑप्शन आता था, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम एंड कंप्रेशन, तो इस पे गए, यहाँ पे इसको नॉर्मलाइज कर दिया और सीधा अप्लाई कर दिया, और कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है, अप्लाई हो गया। दोबारा गए इफेक्ट, वॉल्यूम एंड कंप्रेशन, और यहाँ पे आपको दिख रहा है कंप्रेसर, यस।
अप्लाई, उसके बाद इफेक्ट गए, और अगर आपको फिल्टर कर्व अप्लाई करना है तो ये नीचे आ, इस पे ऑप्शन आ रहा है E Q and filters, filter curve and apply. तो आप देख सकते हैं वही की वही चीजें हैं, बस थोड़ा बहुत interface जो है ना, ऑप्शंस थोड़े बहुत यहाँ के वहां हो गए हैं। एक बार अब इसको हम सुन के देखते हैं एक बार।
Welcome friends, इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Audacity का नया वर्जन, नया
यहाँ पे आपने सुना होगा ब्रीदिंग का एक जैसे साउंड आया, तो यहाँ पे हम इस ऑडियो को साइलेंट कर रहे थे पूरी तरह से, तो ये ऑप्शन आप देख सकते हैं वही सेम चीजें हैं, ये साइलेंट हो गया।
नया वर्जन, नया वर्जन 3.2.0
रिकॉर्ड कर, और कोई कट वगैरह करना है वही डिलीट कमांड यहाँ पे हो गई, ठीक है। अब इसमें सेम ऑप्शन है जैसे फाइल को एक्सपोर्ट करते हैं, export as M P three wave वगैरह, ये सब तो सेम का सेम है। अब इसमें अलग क्या हुआ है, इन्होंने जो यहाँ पे ऑप्शन निकाला है बहुत ही बेहतरीन चीज इन्होंने निकाली है, शेयर ऑडियो। इन्होंने एक वेबसाइट लॉन्च शायद अभी हाल ही में हुई है, audio dot com. Audio dot com है क्या, सबसे पहले एक बार देख लेते हैं यहाँ पे। हाँ, ऑडियो डॉट कॉम ये है क्या exactly, for the stories you haven't yet told. Okay, audio dot com या audio dot com is an audio sharing platform designed to empower audio creatives and musicians. तो ये जो है, we are a cross platform web service with a unique connection to the free open source audio software Audacity. तो यहाँ पे मैंने भी प्रोफाइल बना दी अपनी ऑलरेडी। इसमें आप ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पे आ रहा है go audio, go to my audio. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मतलब एक ऑडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म निकाला है Audacity ने। इस पे आप फ्री में प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं। तो आपको एक क्लाउड स्पेस मिल रही है यहाँ पे एक हिसाब से। तो ये जो है ना, यहाँ पे शेयर, एक बार आपकी ऑडियो रिकॉर्ड हो गई, शेयर कर दिया उसको, लिंक अकाउंट, यहाँ पे आ रहा है share audio, press continue to upload to audio dot com. मतलब जैसे आप सिस्टम में कुछ सेव करते हैं तो यहां से क्या होगा, डायरेक्ट वो ऑडियो डॉट कॉम में चला जाएगा और आपको सिर्फ क्या करना है, लिंक अकाउंट करना है बस। इस पे गए लिंक अकाउंट, यहाँ पे आ रहा है ना लिंक Audacity. तो जैसे ही लिंक करते हैं तो जो भी आपके ऑडियोज होंगे, चाहे वो आपके वॉइस ओवर रिकॉर्डिंग्स हो या फिर आपके पॉडकास्ट एपिसोड्स हो, डायरेक्टली इसमें वो अपलोड हो जाएगा। और इसमें और काफी ऐसे मतलब नए फीचर्स आने वाले हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है बीटा, बीटा वर्जन पे है ये। तो यही सब आपको बताना चाह रहे थे हम इसमें। I hope आपको ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होगी। interface मतलब ये यूज़ करने का तरीका वही का वही है, बस थोड़ी बहुत चीज़ें जो है वो इधर उधर हो गई है बस। उम्मीद है ये वीडियो आपको यूजफुल रहेगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.